नमस्कार आप सब का स्वागत है पिम्परी के भोसरी इलाके में बने पिकनिक सेंटर में एक कट्रे से गरम पानी निकल रहा है इस पानी में प्लास्टिक की कोई भी चीज दस सेंकर तक डुबाने बार पेगल जाती है इसका वीडियो भी सोशल मीडिया में वायल हो रहा है इलाके के लोगों में घबराड फैली है वहीं इस गड़े को देखने के लिए लोगों की भीड जमा हो रही है जानकारी के मुताबिक भोस्री स्थे पिकनिक सेंटर में बने हुए गड़े से पानी निकलने लगा था लेकिन जब लोग वहां पहुँचे तो पचा चला की वेर गर्म है कुछ लोगों ने इस पानी में प्लास्टिक की बोतल को दस सेंकर तक रखा लेकिन बोतल को जैसे बाहर निकाला गया वे जल गई थी लोगों को कहना है कि यह पानी काफी गर्म है और इसका कलर भी केमिकल जैसा दिख रहा है स्थानिय लोगों में इससे घबरहाट फैली हुई है उन्होंने जिया आलाय अजिस्ट द्वारा इस पानी की जांच करने की मांग की है उबलते पानी के गड़े की जानकारी मिलते ही प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुँचे हैं उन्होंने अभी तक कोई भी जानकारी नहीं दी है वहीं इस पानी में प्लास्टिक की बोतल दस से इंकट रखने के बाद जलने का वीडियो भी सोशल मीडिया में वायरल हुआ है